नमस्कार दोस्तों, मैं Murli kumawat, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल tailoring master. तो टेलर भाइयों के लिए मैं आज एक ख़ास चीज़ लेके आया हूँ। ये हमारे मिनी काज मशीन है। तो ये काज मशीन जो है, हमारे जो बड़ी काज मशीन होती है उससे भी ज़्यादा बेटर ये, अगर अच्छे से सेटिंग कर लोगे तो ये आपको उनसे भी बेटर काज देगी। तो आज ये फ़ायदे वाली चीज़ है और सारा कुछ मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। एक वीडियो में सारा कुछ इसके अंदर बताने वाला हूँ और किस किस हिसाब से इससे हमको काज करने हैं और कैसे इसके अंदर धागा लगाना है और कैसे काज को हम छोटा या बड़ा सेटिंग कर सकते हैं, सारा कुछ इस एक वीडियो के अंदर आपको मिलने वाला है। तो आप वीडियो पे कंटिन्यू बने रहिएगा, एंड तक वीडियो देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। और साथ में यही बताने वाला हूँ, ये जो सिलाई जो सॉरी ये काज मशीन है, ये हमको कहाँ से मिलेगा और इसका क्या price है और ये लेना हमारे लिए सही रहेगा या नहीं रहेगा। तो वीडियो पे कंटिन्यू बने रहिएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इसकी सेटिंग बता देता हूँ। ये जो यहाँ पे ये जो स्क्रू दिया हुआ है, तो मैं आपको पहले बता दूं कि मैं नाइट में वीडियो बना रहा हूं, इसलिए क्वालिटी क्वालिटी थोड़ी स्लो आ रही है, क्वालिटी हल्की आ रही है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, ये जो स्क्रू है इसको हम ऊपर या नीचे करके एक काज का जो साइज है उसको छोटा या बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ये जो दो स्क्रू दिए हुए हैं, इससे हम काज सेटिंग या मतलब साइज उसका मोटा या छोटा कर सकते हैं। ये यहाँ पे ये सेटिंग दी है और यहाँ पे ये जो दो स्क्रू दिए हुए हैं, इसको हम, ये हमारी नॉर्मल वाली सिलाई मशीन होती है उसका जो गज होता है दाब, उसमें हम इसको लगा सकते हैं। इसके अंदर ये मेन लगाने के लिए ये दो स्क्रू दिए हुए होते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये काज का होल दिया हुआ है, यहाँ पे हमारा काज होता है। और साथ में मैं आपको काज करके भी दिखाऊंगा इसके अंदर काज कैसे होते हैं और जो हमारी सिलाई मशीन है उसके अंदर धागा कैसे लगाते हैं ये मैं बताता हूँ। नॉर्मली लगाते हैं, जैसे हम धागा लगाते हैं नॉर्मली उस हिसाब से ही धागा लगाना है। लगा के दिखाता हूँ मैं आपको। तो दोस्तों धागा हम नॉर्मल जैसे लगाते हैं वैसे ही धागा लगाना है। आप कोई सी भी सिलाई मशीन ले सकते हो। ये हमारे umbrella सिलाई मशीन है और आप शटल सिलाई मशीन भी ले सकते हो और हैवी ड्यूटी सिलाई मशीन भी इसके अंदर यूज़ कर सकते हो। तो इससे नॉर्मली जैसे धागा लगाते हैं उस हिसाब से ये धागा लगा लेना है। तो धागा लगा ले रहा हूँ मैं, ये देखिए यहाँ से जैसे नॉर्मल धागा लगाते हैं। अब ये नीडल के अंदर लगा लेंगे इसको।
ये हमने धागा लगा लिया है और अब नीचे वाला धागा भी मैं आपको लगा के दिखाता हूँ कैसे लगाना है। तो नीचे वाला धागा लगाने के लिए ये हमने डब्बी निकाल लिया, शटल वाली डब्बी। तो इसके अंदर ये ये सारा कुछ नॉर्मल ही है, जैसे हम नॉर्मल लगाते हैं उसी हिसाब से है। तो ये हमने लगा लिया है और ये शटल के अंदर लगा देंगे। तो दोस्तों इसके अंदर मिलान का बिल्कुल ध्यान रखना है और नीचे वाला मिलान है उसको थोड़ा टाइट रखना है और ऊपर वाले को थोड़ा लूज रखना है, तभी हमारा अच्छे से काज हो पाएगा। ऊपर वाला लूज ही रखना है, ठीक है। जितना लूज रखोगे उतना ही काज हमारा अच्छा मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आप ज़्यादा ही लूज कर लो, ख़राब हो जाएगा, ठीक है। जैसा थोड़ा लूज करके हम देख लेंगे, अच्छा लगे वहाँ पे हम सेटिंग करके छोड़ देंगे, ठीक है दोस्तों। तो अभी मैं आपको काज करके दिखाता हूँ, तभी आपको समझ में आएगा कि इसके अंदर काज होते कैसे हैं, ठीक है। तो ये हमारा शर्ट है, तो शर्ट को निशान हमको कैसे लगाना है, और ये इधर वाली सिलाई आ गई और ये कॉर्नर वाली सिलाई आ गई, इसके बीच में बिल्कुल हमको सेंटर में हमको काज का निशान कर लेना है। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, आप स्किप बिल्कुल ना कीजिएगा, तो सारा कुछ आपको समझ में आ जाएगा। तो एक मिनट मैं आपको अच्छे से बताता हूँ। ये जो हमारा यहाँ पे ये खांचा दिया हुआ है, ठीक है, खांचे के सेंटर में ये ये हमारा निशान जो है काज वाला वो रखना है। और यहाँ पे ये निशान आपको मिलेंगे एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। ये सेंटर वाला है, सेंटर वाले निशान के एकदम बिल्कुल सामने ये हमारा जो हम पेन से हम निशान किया था काज को वो रखना है। और यहाँ पे ये सिलाई, अब काज स्टार्ट करेंगे, मशीन को स्टार्ट कर लेना है और इस हिसाब से हम घुमा लेंगे। ये देखिए दो राउंड हमने घुमा लिया है। आप एक राउंड या दो राउंड या तीन राउंड, आपको जैसा आपको लगे कि हमारा काज अच्छा हो गया है उस हिसाब से आप रख सकते हो। तो ये हमारा काज बनके एकदम रेडी हो चुका है, ये देखिए, ठीक है। ये बड़ी मशीन से भी हमारा काज जो है अच्छा बन चुका है, ठीक है। और पीछे से भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, पीछे से उस हिसाब से होता है। तो धागा अच्छे से कट करके ये हमारा कटर जो है आसानी से बाज़ार के अंदर आपको मिल जाएगा पंद्रह रुपये का। तो इससे हम इस काज को काट लेंगे। ये देखिए ये हमने काज को काट लिया। अब ये देखिए हमारा काज जो है अच्छे से बन के रेडी हो चुका है। लाइव आपको दिखाया मैंने, कोई इसके अंदर धोखा नहीं है। तो दोस्तों मैं आपको वीडियो के एंड में बता देता हूँ कि इसका जो price है वो सारा कुछ मैंने पहले, मैं आपको बता देता हूँ, सारा कुछ वीडियो मैंने बनाया हुआ है। इसको इस मशीन के अंदर लगाना कैसे है वो भी वीडियो मिल जाएगा, और इसको रिपेयर कैसे करना है वो भी वीडियो मिल जाएगा। और सारा कुछ वीडियो मैंने पहले मेरे चैनल पे बना रखा है, आप देख सकते हो, चेकआउट कर सकते हो। और अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसकी price क्या है। तो दोस्तों ये दो तरह के बाज़ार में अवेलेबल है। एक तो लोकल मिल जाएगा आपको, वो सात सौ आठ सौ रुपये में भी मिल जाएगा, बट बट वो आपको नहीं लेना है, वो आप काम नहीं करेगा अच्छे से। ये ओरिजिनल वाला है, ये छत्तीस सौ तीन हज़ार छः सौ से तीन हज़ार सात सौ तक आपको ऑनलाइन अवेलेबल है, अमेज़न पे आप ले सकते हो। लिंक जो है आप चाहो तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे सकता हूँ, बट मेरा पहले वीडियो बनाया है उसके अंदर भी लिंक डाला हुआ है, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो के अंदर कुछ कमी आपको लगी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और और भी कुछ समझ में नहीं आया तो भी आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय पूछ सकते हैं। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करते हैं, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you, thank you दोस्तों।